हेलो डियर, कैसे हैं आप लोग? किसी भी नंबर को अगर जीरो से डिवाइड किया जाए तो क्या होगा? क्या वो infinity होगा, इनफाइनाइट होगा, या फिर वो उसे UNDEFINED कहा जाता है? तो अलग अलग सिनेरियोज में, अलग अलग टेक्स्ट्स में, अलग अलग सिचुएशन में आप इसका अलग अलग तरह का जवाब पाते हैं। कहीं पर आपको UNDEFINED लिखा हुआ मिलता है, कहीं पर आप पाते हैं इनफाइनाइट लिखा हुआ रहता है। लेकिन रियलिटी क्या है, इसका असली मतलब क्या है कि कोई भी नंबर, कोई भी finite number divided by zero वो क्या हमें देता है। तो इसे शुरू करने से पहले डिवीजन और मल्टीप्लिकेशन के बीच का जो रिलेशन है, डिवीजन का जो फंडामेंटल सेंस है, एक बार उसे रिवाइज कर लेते हैं, बेहतर होगा। फॉर एग्जाम्पल अगर कहा जाए 3 into 2 that is equal to 6, इसका असली मतलब क्या है? इसका असली मतलब है कि अगर मान ले तीन बक्सा है, तीन बक्सा का एक ग्रुप है, तीन बक्सा का एक ग्रुप है, ऐसा ही ग्रुप अगर दो बार लिया जाए तो फिर टोटल कितना बक्सा होगा? इसका मतलब है यही multiplication 3 into 2, 3 into 2 that is equal to 6। इसका इनवर्स अगर देखा जाए तो आप ये कह सकते हैं कि 6 divided by 2 is equal to 3, 6 divided by 2 is equal to 3। ऐसा होना ही है because 6 divided by 2 का मतलब ही है कि 6 बक्से हैं, उसे अगर दो हिस्सों में बांट दिया जाए तो एक एक हिस्सा में कितना बचेगा या एक एक हिस्से में कितना मिलेगा। सो इसी का ऑपोजिट है, तीन तीन बक्सा दो बार रखा गया तो 6 हुआ, अब 6 बक्से को दो पार्ट में तोड़ दे तो 3 ही मिलेगा। सो ये मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन के बीच का इंटर रिलेशन है। तो यहां पर आप गौर करें, अगर दो फाइनाइट नंबर्स रहे, एक फाइनाइट नंबर को दूसरे फाइनाइट नंबर से डिवाइड किया जाता है तो हमें एक फाइनाइट नंबर मिलता है। This number is finite, इसे हम गिन सकते हैं, इसे हम डे टू डे लाइफ में यूज कर सकते हैं, सिंपली हम 3 को काउंट भी कर सकते हैं। ये फाइनाइट होगा और ये यूनिक होता है, ये यूनिक होता है। ऐसा नहीं कि 6 डिवाइडेड बाई 2 कभी आपको 3 मिलेगा, कभी 4 मिलेगा, कभी 6 मिलेगा, कभी -2 मिलेगा, ऐसा नहीं है। This solution, ये जो सोल्यूशन है 6 डिवाइडेड बाई 2 का, ये सोल्यूशन यूनिक है, एक ही नंबर आपको मिलेगा। जब हम फाइनाइट नंबर से दूसरे फाइनाइट नंबर को डिवाइड करते हैं तो हमें एक फाइनाइट नंबर मिलता है और वो नंबर यूनिक होता है। अब अगर किसी नंबर को हम जीरो से डिवाइड करें तो देखिए क्या होने वाला है। फॉर एग्जाम्पल हम 1 को ही डिवाइड कर लेते हैं जीरो से। 1 को डिवाइड करेंगे हम जीरो से और उसे इनवर्स ले जाएंगे, मल्टीप्लाई करके देखेंगे कि कैसा सिनेरियो हमें मिल रहा है। So now this is the first case, the basic fundamental, and the second case. Second case में हम क्या कर रहे हैं, 1 divided by zero बराबर क्या होगा। Let us say 1 divided by zero is equal to, यहां पर एक नाम दे देते हैं, 1 divided by zero is equal to a।
अब इसका इनवर्स ले जाते हैं, जैसे इसका हम इनवर्स कहेंगे क्या है, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन का उल्टा है मल्टीप्लिकेशन। तो इसका इनवर्स को अगर हम देखते हैं तो इसी से हम आगे कह सकते हैं कि 1 is equal to a multiplied with 0। अब देखिए हमें क्या ढूंढना है, हमें ये वैल्यू जो होगा a का, इस वैल्यू को ढूंढना है जो कि इसका सोल्यूशन होगा, 1 divided by zero का सोल्यूशन होगा a। अब आप यहां पर कोई नंबर डाल के इस स्टेटमेंट को सही ठहराने का कोशिश कीजिए, कोई भी नंबर। फॉर एग्जांपल यहां पर a के जगह अगर मैं 10 डालता हूं, 10, तो क्या हमें सोल्यूशन मिलेगा? 0 into 10 is equal to 0, तो 1 तो वो दिया नहीं। अगर मैं a के जगह 100 डालता हूं, 1000 डालता हूं, 1 करोड़, 1 अरब, कुछ भी फाइनाइट वैल्यू आप यहां पर डालिए, ये सोल्यूशन दे ही नहीं सकता। कोई भी फाइनाइट वैल्यू डालिए, 10 अरब into 0 is equal to 0, मतलब ये सोल्यूशन हमें नहीं दे सकता है। ये हमें बता रहा है कि किसी भी तरह का फाइनाइट नंबर यहां पर नहीं हो सकता है, ए का वैल्यू फाइनाइट नहीं हो सकता है। क्या हो सकता है, क्या पॉसिबिलिटी है? सो ऐसे सिनेरियोज में मैथमेटिशियंस कहते हैं कि this is undefined. कुछ लोग कहते हैं, I am not going to say mathematicians, सारे मैथमेटिशियंस कहते हैं, कुछ लोग कहते हैं this is the reason because यहां पर फाइनाइट वैल्यू नहीं मिलेगा, तो that's why it is undefined, इसे डिफाइन नहीं किया जा सकता है। चलिए एक और तरीके से इस चीज को देखने का कोशिश करते हैं। नंबर लाइन में हम इस चीज को खोजने का कोशिश करेंगे कि कोई भी number, for example 1 divided by 0 हमें क्या दे सकता है। Well, so this is the y axis, this is the x axis. इस x axis में हम लोग प्लॉट करेंगे ये जो डिनोमिनेटर में जो जीरो है, एक्चुअली हम लोग जीरो से शुरू नहीं करेंगे, कोई फाइनाइट नंबर से शुरू करेंगे और धीरे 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 जीरो के तरफ अप्रोच करते जाएंगे। सो यहां पर हम एक नंबर लेंगे, for example that number is x। इस एक्सिस में x लेंगे हम लोग, x, okay, और यहां पर y axis में हम लोग 1 डिवाइडेड बाई x को प्लॉट करेंगे। Let us से यहां पर 2 है, यहां पर 1 है और ऑब्वियसली ये ओरिजिन है which is 0, और यहां पर है 1, फिर 2 एंड सो ऑन। तो आप अभी गौर कीजिए एक चीज, अगर मैं कहता हूं कि x का वैल्यू जब 2 है उस समय 1 डिवाइडेड बाई x कितना होगा? उस समय 1 divided by x obviously 1/2 होगा, 1 डिवाइडेड बाई 2। सो इस समय इसका वैल्यू हुआ 1/2।
मैंने 1/2 को प्लॉट कर दिया। जब x का वैल्यू 2, 1 डिवाइडेड बाय x का वैल्यू 1/2। जब x का वैल्यू 1, उस समय 1 डिवाइडेड बाय x का वैल्यू 1, 1 डिवाइडेड बाय 1 is 1, सो उस समय इसका वैल्यू हो जाएगा 1। जब x का value 1, 1 divided by x is equal to 1। Okay, जब x का वैल्यू हाफ होगा, यहां पर हाफ है, जब x का वैल्यू हाफ होगा उस समय 1 डिवाइडेड बाय x क्या होगा? सो 1 divided by half, 1 divided by half, इस चीज को हम लोग लिख सकते हैं, ये डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर में जो 2 है ये न्यूमरेटर में चला जाता है, so 2 divided by 1 that is equal to 2। So 1 divided by half is equal to 2। So इसे हम लोग यहां पर प्लॉट करेंगे। इस तरह से आप धीरे धीरे जीरो पे अप्रोच करने की कोशिश कीजिए। आप यहां पर गौर से देखिए कर्व, ये जो ग्राफ बनेगा कैसा बनेगा। जब x का वैल्यू 2 तो 1 divided by x is half, यहां से लेके यहां से लेके इस तरह से ये ग्राफ चढ़ रहा है। अभी आप जीरो को और अप्रोच कीजिए। अगर x का वैल्यू 1 डिवाइडेड बाई 10 होता है उस समय 1 डिवाइडेड बाई x का वैल्यू कितना होगा, कितना ऊपर रहेगा वो पॉइंट। उस समय 1 डिवाइडेड बाई x का वैल्यू हो जाएगा 10। जब x is equal to 10, so 1 divided by x is equal to, माफ कीजिएगा ये 0.1, I am sorry 0.1, जब x का वैल्यू 0.1 उस समय 1 डिवाइडेड बाई x का वैल्यू हो जाएगा 10। मतलब वो पॉइंट यहां पर x का वैल्यू 1 डिवाइडेड बाई 10 और 1 डिवाइडेड बाई x का वैल्यू 10 में होगा, मतलब बहुत ऊपर होगा। यहां ग्राफ में हम उसे प्लॉट नहीं कर सकते। अब आप गौर कीजिए, अगर x को और हम जीरो के करीब ले जाते हैं और यहां पर प्लॉट करते हैं 1 डिवाइडेड बाय 100 में, x का वैल्यू 1 डिवाइडेड बाय 100, हम यहां पर ये जो गैप है बहुत छोटा हमने कर दिया, हम जीरो के और बहुत करीब करीब पहुंच रहे हैं, तो x का वैल्यू जब 0.01 हो जाएगा उस समय 1 डिवाइडेड बाय x का वैल्यू हो गया 100। मतलब उस पॉइंट को इसके साथ एसोसिएटेड जो 1 डिवाइडेड बाय x का वैल्यू है वो 100 में जाके प्लॉट होगा, बहुत ऊपर है वो, इसीलिए हम लोग यहां पर प्लॉट नहीं कर सकते हैं। अब यही लॉजिक को आप आगे बढ़ाते जाइए, जीरो के और करीब आते जाइए, x का वैल्यू कर दीजिए 0 0 0.001, उस समय आपको 1 डिवाइडेड बाई x मिलेगा 1000। फिर इसे और छोटा कीजिए, 0.0001 कीजिए और करीब ले आइए जीरो के, इसका वैल्यू 10 टाइम्स और बढ़ जाएगा। इसे 10 टाइम्स घटाते जाए, 1 डिवाइडेड बाई x का वैल्यू 10 टाइम्स बढ़ते जाएगा। जैसे पॉइंट अगर मैं इसे और 10 टाइम्स छोटा कर देता हूं, ये हो जाएगा 0.0001, उस समय 1 डिवाइडेड बाई x का वैल्यू हो जाएगा 10,000। इसी तरह से आप देखें जितना आप जीरो के करीब पहुंच रहे हैं, धीरे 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 जीरो के करीब पहुंच रहे हैं, 1/10 1/10 1/10 1/10 1/10 करते हुए आप जीरो के और करीब पहुंच रहे हैं। जितना आप जीरो के करीब पहुंच रहे हैं ये ग्राफ उतना ऊपर की तरफ चढ़ रहा है, उतना ऊपर की तरफ चढ़ रहा है। इस इसका मतलब कि जीरो पहुंचते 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 जीरो के जितना करीब आप पहुंचेंगे ग्राफ उतना ऊपर होगा, उतना ऊपर, उतना ऊपर मतलब क्या बता रहा वो इनफाइनाइट बनते जा रहा, बहुत बड़ा बहुत बड़ा बहुत बड़ा बनते जा रहा। तो इस सेंस में अगर आप देखें तो आप कह सकते हैं कि जब x का वैल्यू जीरो होगा उस समय 1 डिवाइडेड बाय x इतना बड़ा होगा, इतना बड़ा होगा, इतना बड़ा होगा कि उसे हम किसी फाइनाइट नंबर से उसे रिप्रेजेंट नहीं कर सकते हैं। इसी को कहा जाता है infinity. सो इस सेंस में अगर आप देखें तो आप कह सकते हैं कि x का वैल्यू जब जीरो होगा तो 1 divided by x is equal to infinity कह सकते हैं आप। एंड और बहुत सारे फिजिकल सिनेरियोज में, फिजिक्स के बहुत सारे केसेस में हम इसे यूज भी करते हैं। हम ऐसा नहीं कहते हैं कि that is equal to undefined. कोई सिचुएशन अराइज हुआ, something divided by something else, और वो समथिंग एल्स का वैल्यू जीरो आया तो हम रिजल्ट को UNDEFINED नहीं कहते हैं। चलिए रियल लाइफ एग्जाम्पल भी देख लेंगे। UNDEFINED नहीं कहते, हम उसे INFINITY कहते हैं। तो अगर ये INFINITY है तो मैथमेटिशियंस इसे UNDEFINED क्यों कहते हैं? इसके पीछे असली रीजन कुछ और है। असली रीजन क्या है देखिए, हम तो पॉजिटिव साइड से आ रहे हैं ना जीरो की तरफ, अब आप नेगेटिव साइड से जीरो की तरफ अप्रोच करने का कोशिश कीजिए। जैसे कि यहां पर आपको -2 मिलेगा, यहां पर आपको -1 मिलेगा। जब x का वैल्यू -2, उस समय 1 divided by x is equal to negative half. So उस नेगेटिव हाफ को मैंने चलिए यहां पर प्लॉट कर दिया, ये 1, ये -1, ये -2। सो उसे मैंने यहां पर प्लॉट किया। अब जब x का वैल्यू -1 होगा उस समय 1 divided by x, 1 divided by -1 is equal to -1। So उस समय इसका वैल्यू हो जाएगा कुछ यहां पर। वेल, मैं थोड़ा इसे मिटा दूं, आपको पता है ये क्या है। ओके, जब x का वैल्यू -1 उस समय 1 divided by x is equal to -1। जिस समय x का वैल्यू -1/10, उस समय 1 डिवाइडेड बाय x का वैल्यू बहुत नीचे होगा। ये जो ग्राफ है ये ग्राफ इस तरह से चलेगा। ये वाला ग्राफ किस तरह से आया था, ये वाला ग्राफ इस तरह से चढ़ा था, ये वाला ग्राफ इस तरह से जा रहा। अब इस लॉजिक से देखिए, आप जीरो को जितना अप्रोच करते जाएंगे ये नेगेटिव डायरेक्शन में 1 डिवाइडेड बाय x आगे बढ़ते जाएगा, आगे बढ़ते जाएगा, आगे बढ़ते जाएगा। प्रीवियस सेंस से इस सेंस में हमने जैसे कहा था कि जब x का वैल्यू जीरो होगा तो 1 डिवाइडेड बाय x इतना बड़ा हो जाएगा, इतना बड़ा हो जाएगा, इतना बड़ा हो जाएगा कि उसे हम INFINITY कहेंगे। तो अब इस सेंस में उसी लॉजिक को लगा के हमें क्या कहना होगा कि जब x का वैल्यू इधर से अप्रोच करते हुए जब x का वैल्यू जीरो होगा उस समय 1 डिवाइडेड बाय x इतना छोटा होगा, इतना छोटा, छोटा कहना गलत बात है यहां पर, निगेटिव डायरेक्शन में वो इतना बड़ा होगा, इतना बड़ा होगा, इतना बड़ा होगा, इतना बड़ा होगा कि उसे हमें निगेटिव infinity कहना होगा। That mean zero, जब x का एग्जैक्ट वैल्यू होगा जीरो, उस समय 1 डिवाइडेड बाय x क्या होगा? क्या वो पॉजिटिव infinity है या फिर वो नेगेटिव infinity है? वो कुछ नहीं है। That's why it is called undefined. Mathematics में इसे undefined कहा जाता है। अगर आप इस ग्राफ को देखें तो ये कंटीन्यूअस ग्राफ है, यहां पर कंटिन्यूटी फॉलो होगा। अगर आप बहुत क्लोज पॉइंट्स के लिए 1 डिवाइडेड बाय x को प्लॉट करते जाए, प्लॉट करते जाए, करते जाए, करते जाए, करते जाए, x का वैल्यू बहुत क्लोज लेते जाए, बहुत करीब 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 उसे प्लॉट करते जाए, प्लॉट करते जाए, तो आपको एक कंटिन्यूअस इस तरह से कर्व मिलेगा। तो इसे कंटिन्यूटी कहा जाता है। इस कर्व में आपको एक कंटिन्यूटी मिलेगा, यहां पर ब्रोकन नहीं होगा ग्राफ, कहीं पर टूटा हुआ नहीं होगा कि ग्राफ यहां तक ऐसा आया फिर आगे से इस तरह से चलने लगा, यहां पर ब्रोकन है, ये टूटा हुआ है, ऐसा आपको नहीं मिलेगा। आपको यहां पर कंटिन्यूटी मिलेगा, ग्राफ कंटिन्यूअस है। सो ये ग्राफ भी आपको कंटिन्यूअस मिलेगा, ये ग्राफ भी आपको कंटिन्यूअस मिलेगा, लेकिन दोनों ग्राफ एक साथ कंटिन्यूटी को फॉलो नहीं कर रहा, बल्कि दोनों ग्राफ के बीच ये जो जीरो वाला पॉइंट है यहां पर डिसकंटिन्यूटी है। इस तरह से जा रहा है ये infinity तक, नीचे जा रहा नीचे नेगेटिव infinity तक, इस तरह से ये जा रहा है पॉजिटिव infinity तक। तो जीरो में क्या, जीरो में है डिसकंटिन्यूटी। और चूंकि जीरो में डिसकंटिन्यूटी है और हम ना तो मैथमेटिकली मैं बात कर रहा हूं, हम लोग मैथमेटिकली ना तो इसे पॉजिटिव infinity कह सकते हैं, ना ही इसे नेगेटिव infinity कह सकते हैं। ऊपर से जीरो में ये ग्राफ जो है ये डिसकंटिन्यूअस है, ये वाला ग्राफ, ये वाला ग्राफ दोनों ही डिसकंटिन्यूअस है। इसीलिए बेहतर होता है ये कहना कि when x is equal to 0 उस समय 1 divided by x is undefined। आप डिफाइन कर ही नहीं सकते, ना तो पॉजिटिव infinity कह सकते, ना ही नेगेटिव infinity कह सकते। ऊपर से ये ग्राफ जो है ये भी डिसकंटिन्यूअस है, टूटा हुआ है, जीरो में ये टूटा हुआ है, तो इसीलिए इसे अनडिफाइंड कहा जाता है। फिजिकल सिनेरियो में, फिजिक्स के बहुत सारे केसेस में हम इसे infinity मान लेते हैं, anything divided by zero is infinity. मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल दे रहा हूं यहां पर कि रिलेटिविटी जब आप पढ़ेंगे, पता नहीं क्यों रिलेटिविटी मेरे दिमाग में आया अभी, जब आप रिलेटिविटी पढ़ेंगे, स्पेशल रिलेटिविटी, उस समय आप देखेंगे कि फॉर एग्जाम्पल ये आपका दोस्त है, आपका एक दूसरा दोस्त है, ये दोनों मान ले अभी रुका हुआ है, इसने आपके इस दोस्त ने इस दोस्त का मास मेजर किया m0, मैं ऊपर लिख रहा हूं क्या बहुत, हाँ ठीक, इस इस रुके हुए दोस्त ने आपके दूसरे रुके हुए दोस्त का मास मेजर किया m naught। अब क्या होता है कि आप इसे ऑब्जर्व कर रहे हैं, इस दोस्त को जिसका मास रुके हुए इसी फ्रेम ऑफ रेफरेंस में दोनों ही रुका हुआ था किसी जगह पे, इसने इसका मास मेजर किया m naught। अब क्या हो रहा, अब आप देख रहे हैं आपका ये वाला दोस्त आपके रेस्पेक्ट में मूव कर रहा है, ये आपके रेस्पेक्ट में मूव कर रहा है, और आपके रेस्पेक्ट में इसका रिलेटिव वेलोसिटी अगर v हुआ, आपके रेस्पेक्ट में आप देख रहे हैं, आप ऑब्जर्व कर रहे हैं, इसका रिलेटिव वेलोसिटी v है, उस समय आप इसका जो मास ऑब्जर्व करेंगे that mass will be equal to m। आप जो इसका मास ऑब्जर्व करेंगे that is equal to m which is equal to m naught divided by square root of 1 minus v square divided by c square. यहां पर c is the speed of light. तो अगर एक हाइपोथेटिकल सिनेरियो लिया जाता है कि माना जा हाइपोथेटिकल सिनेरियो ऐसे क्रिएट किया जाता है कि मान ले कि आपका दोस्त, आप देख रहे हैं आपका दोस्त लाइट के स्पीड से मूव कर रहा है, उस समय आप उसका मास क्या ऑब्जर्व करेंगे। तो अगर हाइपोथेटिकल सिचुएशन है, अगर यहां पर v के जगह हम c plot करें, स्पीड ऑफ लाइट, तो उस समय ये जो टर्म है ये टर्म क्या बन जाएगा 1, and 1 minus 1 is equal to 0, square root of 0 is 0। इस केस में आप उसका जो मास ऑब्जर्व करेंगे, अगर ऐसा सिनेरियो आता है और बीइंग अ फिजिसिस्ट आप कह देते हैं उसका मास UNDEFINED है, then ये सही नहीं होगा। नॉर्मली फिजिसिस्ट इस तरह के केसेस में कहते हैं कि m naught divided by zero that is equal to infinity. ऐसा कहा जाता है कि उसका मास रिलेटिविस्टिक मास, इस मास को रिलेटिविस्टिक मास कहा जाता है, इसे रेस्ट मास कहा जाता है, इसे m naught को, जो इसी के साथ रुका हुआ कोई और इसका मास मेजर करेगा, इसे रेस्ट मास कहा जाता है। और ये रिलेटिविस्टिक मास है, रिलेटिव मोशन में है ये। सो ऐसा कहा जाता है कि the relativistic मास इतना बड़ा हो जाएगा, इतना बड़ा हो जाएगा, that will be equal to infinity, infinite mass हो जाएगा। That's why किसी भी मास वाले ऑब्जेक्ट का लाइट के स्पीड से किसी के भी रेस्पेक्ट में लाइट के स्पीड से मूव करना it is impossible, ऐसा कहा जाता है। सो यहाँ पर अगर आप फिजिसिस्ट के सेंस में देखें तो फिजिसिस्ट ये नहीं कहते हैं कि this relativistic mass will be undefined, वो कहते हैं रिलेटिविस्टिक मास बहुत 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 बड़ा हो जाएगा, बहुत ह्यूज हो जाएगा, इनफाइनाइट मास हो जाएगा। सो I hope कि यहाँ से आपको एक फंडामेंटल सेंस मिला होगा कि क्यों एनीथिंग डिवाइडेड बाय ज़ीरो उसे UNDEFINED कहा जाता है। और फिजिक्स के सेंस में, फिजिकल सिनेरियोज में अगर आप INFINITY कहते हैं तो ये कोई गलत बात नहीं है। अगर आप ऐसा सिनेरियो अराइज हुआ कि एक फिजिकल क्वांटिटी डिवाइडेड बाय दूसरा physical quantity is equal to third physical quantity, अब ये दूसरा जो डिनोमिनेटर में है उसका वैल्यू ज़ीरो है, तो आपको ज़रूरत नहीं है कि ये जो रिजल्ट देगा आप उस रिजल्ट को UNDEFINED का है, आप उस रिजल्ट को INFINITY कह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। तो I hope कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर स्टैंडर्ड 9th और स्टैंडर्ड 10th level का कोई क्वेश्चन आपके पास है तो इस तरह का सवाल अगर है तो हम लोगों के साथ ज़रूर शेयर करें। मैं धीरे धीरे कोशिश कर रहा हूँ कि आप लोगों के सवालों का जवाब दूँ। तो जल्द मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, तो तब तक के लिए खुश रहें। Good bye.